Hello friends, welcome back. I am Vivek Singhal from tradingwithvivek.com और आज हम बात करने वाले हैं central bank of India के बारे में। आ, इसको चूज करने का एक रीजन है, यहाँ पर आ, कुछ अच्छे गेंस की अपॉर्चुनिटी नजर आती है। लेकिन जब मैं यहाँ पर अच्छे गेंस की अपॉर्चुनिटी की बात कर रहा हूँ तो सबसे पहले मेरी एक आ, आपको सजेशन है कि मेरी वीडियो के बेस पर आपने सीखना है। मेरी वीडियो के बेस पर अगर आपने ट्रेड लिया तो उसके जिम्मेदार आप हैं। ठीक है, थोड़ा सा अजीब सा लगता है ऐसे कहना कि अगर आपने ट्रेड लिया तो आप जिम्मेदार हैं, लेकिन ये सच है क्योंकि प्रॉफिट भी आपका है, लॉस भी आपका है, पैसा भी आपका है। मेरा पर्पज आपको किसी भी तरह की टिप्स देना नहीं है because I am not charging any fees from you. तो यहाँ पर मेरा पर्पज सिर्फ एक ही है कि मैं आपको सिखाऊं और सीखने के तरीके आपको बताऊं कि किस तरीके से हमें बैक टेस्ट करना चाहिए, क्या रीजंस हैं, किस तरीके से बिजनेस को फाइनेंशियल के साथ वहां पर ऐड करके और किस तरीके से टेक्निकल चार्ट को वहां पर कंबाइन करके हम चीजों को देखें तो थोड़ा सा हमें कन्विक्शन आएगी और रीजंस पता चलेंगे कि किसी स्टॉक में क्यों बाय करना है और क्यों नहीं करना है। तो यहाँ पर सारे ही रीजंस मैं आपके सामने दिखाने वाला हूं। सबसे पहले अगर हम यहाँ पर बात करें सेंट्रल बैंक का ही मैं यहाँ पर चार्ट ओपन किया हुआ है और सेंट्रल बैंक को ही मैं यहाँ पर ओपन कर लेता हूं। Central Bank of India की हम बात कर रहे हैं। सबसे पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट है आ, कि जो करंट प्राइस है 27.5 आ, वो बुक वैल्यू से कम है। सो बुक वैल्यू से कम होना और आ, अगर हम प्रॉफिटेबिलिटी की बात करें तो हाईएस्ट एवर प्रॉफिट पर होना ये अपने आप में सुपर चीज है और हाईएस्ट एवर रेवेन्यू का होना, it means business is growing, net profit has come up. और जो यहाँ पर प्रॉब्लम थी एनपीए की, वो प्रॉब्लम एनपीए की यहाँ पर खत्म होती हुई नजर आती है अगर हम यहाँ पर स्टैंड अलोन रिजल्ट्स की बात करने लगे, क्योंकि स्टैंड अलोन रिजल्ट्स में हमें आ, इन्होंने दोनों ही जगह यहाँ पर नेट एनपीए के नंबर्स दिए हुए हैं। सो नेट एनपीए अगर आप देखोगे, जो लेटेस्ट क्वार्टरली रिजल्ट्स के नंबर्स आए हैं उसमें net NPA is 1.77%, that's it. और ये नेट एनपीए मार्च 21 में आफ्टर कोविड 5.75% चला गया था, जो एवरी क्वार्टर ये कम करते करते अभी सिर्फ 1.77% ला चुके हैं। और उसके बावजूद भी, यानी कि इन्होंने अपने प्रोविजंस भी बनाए, क्लियर भी किया, सब कुछ किया, उसके साथ में highest ever quarterly net profit भी आ गया है। ईयरली नेट प्रॉफिट की बात करें तो हाईएस्ट एवर है। ये हाईएस्ट एवर कब है? जब इन्होंने सफाई की है। अब यहाँ एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट होती है, जब भी किसी कंपनी में आपको बैड डेट अच्छा खासा नजर आए और एनपीए यहाँ पर बढ़ता हुआ नजर आए या फिर कम होते हुए नजर आए और नेट प्रॉफिट हाईएस्ट एवर नजर आए, ऐसे में देख लेना चाहिए कि नया इक्विटी यहां पर इन्फ्यूज तो नहीं किया हुआ। ऐसा तो नहीं है कि जो शेयर होल्डर्स हैं उन्होंने नया पैसा लगाया हो और जो एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स हैं मींस जो अर्निंग पर शेयर है वो कम हो गई हो, क्योंकि नंबर ऑफ शेयर्स बढ़ गए हो। तो इस चीज को समझना हमेशा से इंपॉर्टेंट है। अगर हम इस चीज को देखें बैलेंस शीट में तो आ, पिछले कुछ टाइम में लगातार यहां पर आ, नया पैसा लगाया जा रहा था गवर्नमेंट की तरफ से, क्योंकि एनपीए की वजह से बैंक के पास पैसा कम हो रहा था। लेकिन जो करंट फाइनेंशियल ईयर क्लोज हुआ है मार्च 2023 में, आफ्टर मैनी इयर्स ये पहली बार ऐसा देखा गया है कि गवर्नमेंट को कुछ भी पैसा नहीं डालना पड़ा। जो इक्विटी शेयर कैपिटल पहले थी लास्ट ईयर मार्च 2022 में, सेम ही मार्च 2023 में है 8681 करोड़ और अभी भी 8681 करोड़ है, ये बिल्कुल सेम है। रिजर्व की बात करें तो रिजर्व बढ़ा है, यानी कि पहले भी रिजर्व बढ़ता था, लेकिन रिजर्व कब बढ़ता था? रिजर्व बढ़ता था हमारा जब पैसा यहां पर इन्फ्यूज किया जाता था। लेकिन अभी आफ्टर मैनी इयर्स ये पहली बार ऐसा हुआ है कि शेयर कैपिटल इन्फ्यूज नहीं की गई और रिजर्व बढ़ा है, यानी कि बिना बाहर का पैसा डाले हुए यहां पर शेयर होल्डर्स का पैसा बढ़ा है। ये अपने आप में सुपर चीज है। तो एक तो अभी ऐसा हुआ है, इससे पहले भी एक बार ऐसा हुआ था, मैं आपको दिखाना चाहता हूं। इससे पहले हुआ था 15 और 16 के बीच में, यहां पर दिस नंबर वो सेम, ऑलमोस्ट सेम, मीन 1658 करोड़ से 1690 करोड़, बिल्कुल भी डिफरेंस नहीं था एज सच, और जो रिजर्व है ये इंक्रीज हुआ था। तो जब इसी तरह की पहले भी उस टाइम पर सिचुएशन थी, तो एक बार प्राइस में क्या परफॉर्मेंस नजर आई फिफ्टीन और सिक्सटीन के बीच में, अगर इस बात को एक बार देखा जाए, हम पीछे जाकर देखें फिफ्टीन सिक्सटीन में किस तरह की अपॉर्चुनिटी थी, तो जब सिक्सटीन के नंबर्स आए, आप यहां पर समझो, जब सिक्सटीन के नंबर्स आए और यहां पर रिजर्व बढ़ता हुआ नजर आया और एज सच यहां पर शेयर कैपिटल नहीं बढ़ी, तो उस टाइम पर क्या रिजल्ट्स आए। तो जब भी मार्च क्वार्टर के नंबर्स आते हैं उस टाइम पर वो बाय फिफ्टींथ मई के आसपास तक वो नंबर आ जाते हैं, और फिफ्टींथ मई के आसपास अगर हम नंबर्स देखें, मींस प्राइस देखें, तो 76 के आसपास का ये प्राइस नजर आता है। दिस इज द लेवल, और ये हम यहाँ पर मई 16 की बात कर रहे हैं, मार्च 16 के नंबर यहाँ तक आ चुके होंगे, हम ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं। तो 76 के आसपास का तब ये प्राइस रहा होगा। और इससे पहले जो आ, मार्च वाले नंबर्स थे, जो यहाँ पर लेवल था, ये दो लेवल्स यहाँ पर नजर आते हैं कि एक तो ये रेंज है अपनी और एक हाईएस्ट एवर नंबर ये था, जो शेयर प्राइस था 120 के आसपास था, तो वहां तक गया क्या? ऑफ कोर्स ये वहां तक गया और इसने एक अच्छा खासा गेन दिया। एक तो इमीडिएटली इसने गेन दिया ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट के आसपास का, forty six percent thirty two days के अंदर अंदर, और जो हाईएस्ट एवर प्राइस है उसको भी इसने टच किया विद इन वन ईयर। तो यहां पर इमीडिएटली प्राइस इतना सारा परफॉर्म करना स्टॉक प्राइस का, actually it was supported by good numbers. यहां पर बैलेंस शीट का इंप्रूव होना 15 और 16 के बीच में, यहां 15 और 16 में अगर आप देखो यहां पर लॉस है, लेकिन उसके बावजूद भी जो आ, अपना टोटल नंबर है, अगर हम एक बार कंसोलिडेटेड यहां पर, ये कंसोलिडेटेड नंबर ही है, यहां बैलेंस शीट का मींस सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट एक है यहां पर कि जो शेयर कैपिटल है वो यहां पर डाइल्यूट नहीं हुई। सेम चीज अभी यहां पर नजर आती है, करंट में डाइल्यूट नहीं हुई, और उस टाइम तो नेट प्रॉफिट बढ़ा भी नहीं था, नेट प्रॉफिट बल्कि नेगेटिव में आया था।
मार्च 2016 में। अभी तो सिचुएशन ऐसी है कि हाईएस्ट एवर नेट प्रॉफिट भी आया है और यहाँ पर रिजर्व भी बढ़ा है और शेयर कैपिटल डाइल्यूट भी नहीं हुई है। सो सुपर्ब है और जो यहाँ पर अपना एनपी है वो लोएस्ट एवर सिचुएशन में है। ये सारे डेटा यहाँ पर बेहतरीन है और साथ में जो बुक वैल्यू है, बुक वैल्यू यहाँ पर करंट प्राइस से काफी ज्यादा है। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब इसके साथ हम आगे अगर चलें और रिसेंटली मैं आपको एक पर्टिकुलर पैटर्न बनते हुए दिखाता हूं कि यहां पर एक कप विद हैंडल पैटर्न बना था। अगर आप इस चीज को देखो, this was the cup with handle pattern और कप विद हैंडल पैटर्न में अगर हम इसकी डेप्थ ले लें और इसकी डेप्थ को हम ऊपर प्लॉट करें जहां से ब्रेकआउट हुआ होगा और यहां पर टेक्निकल टारगेट देखें, सो हमारा टेक्निकल टारगेट अचीव भी हुआ। अब यहां एक चीज आप ध्यान से समझना कि जब ये पहले कप विद हैंडल पैटर्न बना था तो कप विद हैंडल पैटर्न बनने के बाद में हम जैसे कहते हैं पहले ब्रेकआउट होना चाहिए और ब्रेकआउट कंफर्म भी होना चाहिए। तो ब्रेकआउट का क्या सिचुएशन है कि ग्रीन कैंडल उसके ऊपर बनी और क्लोज हो, और जो ब्रेकआउट वाली कैंडल का हाईएस्ट लेवल है उसके ऊपर एक और ग्रीन कैंडल के साथ इसकी क्लोजिंग हो तो ब्रेकआउट कंफर्म हो जाता है। यहां पर ब्रेकआउट भी हुआ, ब्रेकआउट कंफर्म भी हुआ और उसके बाद में नीचे भी आया। अब जब नीचे आना शुरू हो जाए तो इसको रिट्रेसमेंट कहते हैं कि ब्रेकआउट होने के बाद में रिट्रेसमेंट होना। अब रिट्रेसमेंट के केस में मैंने एक वीडियो में आपको बताया था कि अगर रिट्रेसमेंट जो हमारा हैंडल था, हैंडल का जो बॉटम था उसके नीचे अगर नहीं जाता है तो ये कप विद हैंडल हमारा बेकार नहीं होता और ये वैलिड रहता है और नीचे आने पर ये फर्दर अपॉर्चुनिटी देता है और ज्यादा पैसे कमाने की। तो यहां पर अगर हम देखें तो नीचे नहीं आया, कप का जो हैंडल है उसके नीचे नहीं पहुंचा प्राइस और वहीं से ऊपर भी चला गया। तो हमेशा इन सब चीजों को ध्यान से समझना चाहिए। अभी भी सेम ही इसी तरह की सिचुएशन यहां पर बनी हुई है। जो रिसेंटली हाई बना, रिसेंटली हाई काफी ऊपर है और रिसेंटली हाई 41.80 है, जो करंट प्राइस है 27.55 है। अब क्योंकि रिसेंटली जो नंबर्स हैं these are amazing numbers, balance sheet के पॉइंट ऑफ व्यू से भी कि यहाँ पर डाइल्यूट नहीं हुआ, रिजर्व भी यहाँ पर इंक्रीज हुआ, हाईएस्ट एवर यहाँ पर नेट प्रॉफिट आया, हाईएस्ट एवर यहाँ पर रेवेन्यू है, क्वार्टरली रिजल्ट्स भी हाईएस्ट एवर परफॉर्मेंस के बेस पर है, मींस रेवेन्यू हाईएस्ट एवर है और नेट प्रॉफिट भी हाईएस्ट एवर है। उसके साथ में जो एनपीए है वो लोएस्ट एवर है। ऐसे में हमेशा ये चीज देखी जाती है कि जो इससे रिसेंट लेटेस्ट रैली थी वहां तक शेयर प्राइस जरूर जाएगा, लेकिन उसके साथ भी अगर चार्ट पैटर्न साथ में बने तो वो एक एक्स्ट्रा एडवांटेज होता है। अगर हम यहां पर देखें तो यहां पर भी सेम इसी तरीके से कप विद हैंडल पैटर्न बना। आप इस चीज को ध्यान से समझो, दिस वाज द कप. मैं कप को थोड़ा सा और फाइन तरीके से ड्रॉ कर लेता हूं। This was the cup and this was the handle. अब यहां पर कप विद हैंडल जब पैटर्न बना, हम कहते हैं कि यहां पर ब्रेकआउट होना चाहिए। हमारी ग्रीन कैंडल के साथ ब्रेकआउट हो गया। ब्रेकआउट के बाद में जो ब्रेकआउट कैंडल का टॉप है उसके ऊपर जाकर एक बार यहाँ पर ब्रेक ब्रेकआउट कंफर्म होना चाहिए, उसके ऊपर ग्रीन कैंडल के साथ क्लोजिंग होनी चाहिए, वो भी हो गया। तो जैसे पीछे हमारा यहाँ पर रिट्रेसमेंट हुआ था, अभी हमने देखा था, सेम तरीके से यहाँ पर भी रिट्रेसमेंट हुआ। अगर आप ध्यान से देखोगे, आ, मैं वापस से चार्ट को थोड़ा सा ठीक करता हूँ, यहाँ से शायद थोड़ा सा ये डबल टैप होकर गलत हो गया है। आ, इसको ठीक करने का एक ही तरीका मेरे पास, आ, लीव कर लेते हैं इसको और दोबारा से चार्ट पैटर्न ओपन कर लेते हैं और चार्ट पैटर्न ओपन करके वापस से ठीक हो जाता है <laughs> राइट। सो रिबूट करने जैसा होता है ये। तो हमने यहाँ पर ब्रेकआउट भी देखा, ब्रेकआउट के साथ में ब्रेकआउट कैंडल के ऊपर क्लोजिंग देखकर उसकी कंफर्मेशन भी देखी और यहाँ पर हमने इसका टेक्निकल टारगेट भी देखा। हमने यहाँ पर टेक्निकल टारगेट को डेप्थ से लेकर ब्रेकआउट पॉइंट तक लिया और उसको ऊपर जाकर प्लॉट किया। यहाँ पर हमारा टेक्निकल टारगेट 33.50 निकल कर आता है। यहाँ पर रिट्रेसमेंट आया, जैसे पहले हमने रिट्रेसमेंट देखा था, और रिट्रेसमेंट ने जो हमारा हैंडल था उसके बॉटम को नीचे की तरफ को ब्रेकडाउन नहीं दिया और यहीं से वापस से ऊपर चलना शुरू हो गया। तो ये फर्दर अपॉर्चुनिटी होती है कि ऊपर भी गया, रिट्रेसमेंट हुआ और वापस ऊपर जाने तक के लिए हमारे पास अपॉर्चुनिटी आ गई। तो यहाँ पर टू टेक्निकल टारगेट्स हैं। One technical target is the cup with handle का टारगेट जो 21.74% है, एंड सेकेंड जो हमारा रिसेंट हाई बना था with a very heavy volume, huge volume के साथ जो यहाँ पर रिसेंट हाई बना था, यहाँ तक ये जाना है, आ, क्योंकि जो फाइनेंशियल्स है वो यहाँ पर सपोर्ट कर रहे हैं और जो ओवरऑल मैक्रो इकोनॉमिक्स है वो भी यहाँ पर सपोर्ट कर रही है। ओवरऑल जो जीडीपी ग्रोथ अच्छी हुई है, तो करंट प्राइस से आ, अगर हम रिसेंट हाई तक की बात करने लगे तो 51.93% तक का उछाल है। जब सारी ही चीजें यहाँ पर समझ में आने लगे और पास्ट में भी जब इसी तरह की चीजें हुई हों और वहां पर टेक्निकल्स भी, टेक्निकल्स को भी रेस्पेक्ट मिली हो, क्योंकि that was supported by business and financials, same तरीके से इसी तरीके से तो यहाँ पर वापस से सेम चीज होती हुई नजर आती है। हम जब भी बिजनेस करें, मीन्स ट्रेडिंग को बिजनेस ही मैं मानता हूं, जब भी हम ट्रेडिंग करें या दूसरा कोई बिजनेस करें, हमारे पास फ्यूचर देखने का कोई स्कोप नहीं होता। हमारे पास सिर्फ इतना ऑप्शन होता है कि पास्ट में कैसा हुआ था, अगर पास्ट में सेम चीजें रिपीट हुई, वापस से ऐसी ही प्रोबेबिलिटी बनती है कि अभी भी इसी तरीके से यहाँ पर चीजें रिपीट होंगी। So I am bullish on this, लेकिन आप मेरे कहने से ट्रेड नहीं करेंगे, आप मेरे कहने से सीखेंगे, खुद से सीखेंगे, दोस्तों को सिखाएंगे, दोस्तों को फॉरवर्ड करेंगे। खुद सब्सक्राइब करना है, सब्सक्राइब कराना है। मैं आप सबके सामने अपना एक्सपीरियंस इसी तरीके से जो मेरी वर्किंग है, जो मैं अपने लिए करता हूं, आप सबके साथ शेयर करता रहूंगा। You might be busy in your job, वो एक नॉर्मल uh, सी बात है, आप उतने चार्ट्स एनालाइज नहीं कर सकते डेली बेसिस पर, but because I am a full time trader, मैं कर सकता हूं। तो मैंने अपने लिए किया, तो आपके लिए अगर उसको uh, एक वीडियो के फॉर्म में बनाकर दे दिया तो बदले में ब्लेसिंग्स मिलती हैं। वो मुझे चाहिए, वो मुझे देते रहना और uh, मजे करना। कल फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक जय हिंद।